हाय एवरीवन, मैं हूँ शिवांगी और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Classy Bhava Kitchen में। तो फ्रेंड्स, जैसे ही गर्मियाँ आती है ना, कुछ ना कुछ ठंडा ठंडा खाने पीने का मन करने लगता है, लेकिन जब बात आती है उसको घर पे बनाने की तो लगता है अरे यार कौन इतना एफर्ट करे, कैसे घर पे बनाएं, चलो बाहर जा कर के ख़रीद के ही कुछ ले आते हैं और खा पी लेते हैं, है ना फ्रेंड्स, हमेशा ऐसे ही होता है। और आपकी इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ हम सभी के फेवरेट और बहुत ही पॉपुलर amul cool की रेसिपी। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं पांच Flavours में amul cool की रेसिपी शेयर करूँगी और साथ ही मैं शेयर करूँगी आपसे amul cool को बनाने के प्रीमिक्स की रेसिपी। और इस प्रीमिक्स को गाइज़ आप घर की ही दो तीन चीज़ों से बना करके तैयार कर सकते हैं, सेकंड्स के अंदर, मिनटों में भी नहीं। और इसको आप साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपका मन करे amul cool पीने का, बस विद इन मिनट्स आप बनाएं इस प्रीमिक्स की हेल्प से amul cool. और आप मानेंगे नहीं गाइज़, बाज़ार वाले amul cool से कहीं ज़्यादा अच्छा इसका टेस्ट होगा। और इसको बनाने में मार्केट वाले, अ, ड्रिंक से आपका आधे से भी कम खर्चा आएगा। साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि आपको इसे स्टोर कैसे करना है, कहाँ पे स्टोर करना है, इसकी शेल्फ लाइफ कितनी है। तो प्लीज़ वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बना रहे हैं amul cool के लिए प्रीमिक्स और इसके लिए मैंने ग्राइंडिंग जार एक ले लिया है। इसमें मैंने डाली है आधा कप शक्कर और साथ ही एक चौथाई कप मिल्क पाउडर। तो इस तरीके का डेयरी वाइटनर आता है ना, वही मैंने लिया हुआ है फ्रेंड्स। और मिल्क पाउडर डालना ज़रूरी है, इससे क्रीमी टेस्ट आता है। और साथ ही इसमें जाएगा एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर। इन केस कॉर्नफ्लावर नहीं है आपके पास तो एक बड़ा चम्मच कस्टर्ड पाउडर भी ले सकते हैं। अभी इन सारी चीज़ों को एकदम महीन पीस लेना है आपको और बन गया हमारा फटाफट सेकंड्स में तैयार हो जाने वाला amul cool के लिए प्रीमिक्स। जी हाँ फ्रेंड्स, ये है वो प्रीमिक्स जिसे आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में, अ, पैक करके साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं। और जब भी, भी आपका amul cool बना करके पीने का मन करे, सिंपली आप ये प्रीमिक्स निकालिए, इसे रेडी कीजिए और बस तैयार है amul cool सर्व करने के लिए। तो इस प्रीमिक्स से कैसे आप डिफरेंट डिफरेंट Flavours के amul cool बना सकते हैं, ये रेसिपी तो मैं आगे आपसे शेयर करूँगी ही। साथ ही फ्रेंड्स, ये जितना प्रीमिक्स हम लोगों ने बनाया है ना, ये पाँच कप यानी कि जो पाँच amul cool की बॉटल्स आती है ना, उनके लिए सफिशेंट रहेगा। मतलब अगर आपको केवल एक बॉटल जितना बनाना है तो करीब ढाई बड़ा चम्मच ये प्रीमिक्स ले करके फिर आप इससे amul cool बना सकते हैं अपनी चॉइस के फ्लेवर का।
तो गाइज़ ये तो थी हमारी Amul Cool Premix की रेसिपी और अभी इसी प्रीमिक्स से हम बनाएंगे हमारे पांच Flavours का amul cool. तो इसके लिए सबसे पहले एक कढ़ाई मैंने रख ली है गैस पे और इस पे हम डाल रहे हैं एक कप और एक चौथाई कप पानी और अब इसमें जाएगा एक लीटर दूध। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो दूध इस्तेमाल हो रहा है ना, मलाई वाला दूध आपको नहीं इस्तेमाल करना है, स्किम्ड मिल्क यूज़ करना है, क्योंकि आपने ध्यान दिया होगा amul cool जो होता है ना गाइस, उसमें मलाई वगैरह नहीं पड़ती है। मिल्क होता है उसमें नॉर्मल क्रीमी सा उसका फ्लेवर होता है, लेकिन मलाई वगैरह कभी भी आपको पड़ी हुई नहीं मिलेगी उसमें। वो इसलिए क्योंकि उसमें बिना मलाई वाला दूध यूज़ होता है। तो अभी इस कढ़ाई वाले दूध से दो बड़ा चम्मच भर करके दूध मैंने एक अलग बोल में निकाल लिया है और बाकी का दूध हमने उबलने के लिए छोड़ दिया है। और फ्रेंड्स ये जो दो बड़ा चमचे वाला दूध निकाला था उसमें हमने ऐड कर दिया है सारा का सारा amul cool का हमारा बनाया वाला प्रीमिक्स और इसे अच्छे से चम्मच से हम घोल लेंगे जब तक ये एकदम स्मूथ नहीं हो जाता, इसमें गुलटियाँ वगैरह नहीं होनी चाहिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बन गया हमारा प्रीमिक्स का स्लरी। अभी के लिए इसको हम एक साइड में रख रहे हैं और वापस चेक करेंगे मिल्क, क्योंकि हमें इसको थोड़ा सा चलाते हुए उबालना है। और आप देखेंगे कि फटाफट जैसे ही उबलना शुरू हो जाता है वैसे ही आपको दो अलग-अलग कटोरियों में थोड़ा-थोड़ा आधे-आधे चमचे एकदम गर्मा-गर्म दूध अलग निकाल करके रख लेना है और बाकी का दूध अभी उबलते रहने देना है। तो गाइस ये जो दोनों कटोरियों में हमने दूध निकाला था ना, उसमें से हम फ्लेवरिंग एजेंट तैयार करेंगे। तो पहली वाली कटोरी में मैं करीब आठ से दस केसर के स्ट्रैंड्स डाल दे रही हूँ और इसको अभी के लिए हम गर्मा-गर्म दूध में छोड़ देंगे ताकि इसका अरक उतर जाए दूध में। और दूसरी वाली कटोरी का जो गर्मा-गर्म दूध है उसमें एक टीस्पून मैंने कॉफ़ी पाउडर डाला है। तो फ्रेंड्स ये नेस्कैफ़े के जो दो दो रुपये वाले पाउचेस आते हैं ना, वही दो पाउचेस बेसिकली मैंने डाले हैं। और इसमें हम कॉफ़ी मिक्स कर देंगे, गर्मा गर्म दूध में कॉफ़ी मिक्स करेंगे तो अच्छा फ्लेवर पूरा का पूरा कॉफ़ी का इसमें उतर आएगा। और ये दोनों बोल्स यानी केसर वाले और कॉफ़ी वाला अभी हम साइड में रखेंगे। दूसरी तरफ फ्रेंड्स मिल्क उबल रहा है और इस उबलते हुए मिल्क में आपको डाल देना है अमूल प्रीमिक्स जो हमने डाल करके मिल्क तैयार किया था ना, वो पूरा का पूरा स्लरी वाला मिल्क। और अभी आपको इसको चलाना है। उबाल आने के बाद करीब पाँच मिनट के लिए इसे मीडियम आंच पे पका लीजिएगा। और जैसे जैसे आप पकाते जाएंगे आप देखेंगे कि इसका टेक्सचर जो है वो थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, but at the very same time दूध के जैसा ही है इसका टेक्सचर। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं चाहिए क्योंकि amul cool जो होता है ना गाइस, वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बातों बातों में ही पाँच मिनट हो चुके हैं उबलते हुए और मिल्क अच्छे से तैयार हो चुका है। तो गैस हमने ऑफ कर दी है और इस स्टेज पे आपको इस मिल्क को बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाने देना है सबसे पहले तो, और बीच-बीच में चलाते हुए ठंडा कीजिएगा फ्रेंड्स ताकि इसमें मलाई वगैरह ना पड़े।
तो फ्रेंड्स बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है अभी ये दूध और ये देखिए कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी है इसकी। और ये फ्रेंड्स हमारा amul cool के डिफरेंट डिफरेंट Flavours बनाने के लिए कि amul cool का बेस बन के तैयार हो चुका है। इस बेस से हम पांच अलग-अलग Flavours के amul cool बनाएंगे। तो सबसे पहले हम बनाने जा रहे हैं केसर फ्लेवर का amul cool। तो इसके लिए एक कप ये amul cool का हमने बेस लिया है और ये कप करीब 250 एम एल का है। और इसमें मैंने डाला है वो केसर वाला मिल्क जो हमने स्टार्टिंग में गर्मा गर्म दूध में केसर भिगा के रखा था ना, उसको हमने इसमें डाल दिया मिल्क में, हल्का सा मिक्स किया तो आप देखेंगे कि एकदम लाइट येलो कलर आ गया है। लेकिन मार्केट वाला हमें तो कलर देना है, तो इसके लिए मैंने एक drop yellow gel food colour भी इसमें ऐड कर दिया है, जिससे कि बिल्कुल मार्केट वाला कलर आ गया है इसमें। तो बस फ्रेंड्स मैंने इसको छान लिया है। वैसे फ्रेंड्स केवल मार्केट वाले टेक्सचर के लिए मैं इसको छान रही हूँ, अदरवाइज़ हम घर पे इसको बना के रखते हैं ना तो मैं कभी छानती नहीं हूँ, केसर पड़े रहने देती हूँ। और साथ ही मैंने यहाँ पे 200 सौ एम एल की बॉटल ली है और इस बॉटल में हम हमारे amul cool को भर देंगे। वैसे फ्रेंड्स अगर आपके पास में ये बॉटल नहीं है स्टोर करने के लिए तो आप क्या करें, ये भी मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगी। और ये बॉटल फिल करने के बाद ढक्कन हमने बंद कर दिया है और अभी फ्रिज में रख के आप इसे बिल्कुल अच्छे से ठंडा कर लें और केसर फ्लेवर का हमारा amul cool बन के है बिल्कुल तैयार। तो फ्रेंड्स दूसरा फ्लेवर हम amul cool का तैयार करेंगे रोज़ वाला। तो इसके लिए अगेन मैंने एक कप amul cool का बेस लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़ा चम्मच रोज़ सिरप। वैसे आप चाहें तो इसकी जगह पे जो रोज़ इमल्शन आता है ना वो भी ऐड कर सकते हैं, बट, अ, रोज़ सिरप या रूह अफ़ज़ा सबके घरों में होता है, इसलिए मैं यही यूज़ कर रही हूँ। इसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसको हमने मिक्स कर दिया है, अ, मिल्क बेस में और इसके बाद इसको भी हम छान लेंगे।
और साथ ही फ्रेंड्स आज की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक बटन पे प्रेस करके शेयर कीजिएगा इसको अपने सारे फ्रेंड्स और फैमिली से। और अगर अभी तक आपने Classy Bhava Kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। इसी तरीके की अमेजिंग रेसिपीज़ के लिए प्रेस कर दीजिएगा बेल आइकॉन जो कि सब्सक्राइब बटन के राइट में होती है और उसमें ऑल ऑप्शन सेलेक्ट कर दीजिएगा ताकि मेरे सारे नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचती रहें।
और छान करके हम इसको बॉटल में फिल कर लेंगे, ढक्कन लगा करके इसको भी ठंडा होने के लिए, चिल्ड होने के लिए रख देंगे। तो फ्रेंड्स, अ, अभी रोज़ फ्लेवर का हमारा amul cool बन के तैयार हो चुका है, इसलिए हम चलेंगे हमारे तीसरे फ्लेवर की तरफ जो कि है amul cool का इलायची फ्लेवर। तो फ्रेंड्स इसके लिए अगेन मैंने एक कप मिल्क बेस डाला है और इसमें हम ऐड कर रहे हैं आधा टीस्पून इलायची पाउडर यानी कि पिसी हुई इलायची। और साथ ही मार्केट वाला लुक देने के लिए इसमें मैंने दो drop liquid green food colour add किया है। तो फ्रेंड्स लिक्विड कलर ऐड कर सकते हैं आप, पाउडर कलर ऐड कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। और इसको हमने छान लिया है। छान करके हम इसको भी एक बॉटल में भर लेंगे और ढक्कन लगा लेंगे इसको एयर टाइट वाला, और हमारा इलायची फ्लेवर का मिल्क बन करके तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स इस मिल्क को भी बिल्कुल अच्छे से ठंडा करें फ्रिज में और उसके बाद आप इसे सर्व करें।
और साथ ही आप इसको कितने दिनों तक बना करके स्टोर कर सकते हैं ये भी मैं आपसे आगे वीडियो में शेयर करूँगी, तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। तो गाइस नेक्स्ट फ्लेवर हम बना रहे हैं कॉफ़ी फ्लेवर amul cool का। तो इसके लिए मैंने एक कप amul cool बेस लिया है और इस बोल में हम डाल रहे हैं वो कॉफ़ी जो हमने स्टार्टिंग में गर्म दूध के साथ में मिक्स करके रखी हुई थी, और साथ ही मैं कुछ एक ड्रॉप्स वनीला एसेंस भी डाल रही हूँ। तो इन सारी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर देना है। और उसके बाद वैसे तो गाइस इसे छानने की ज़रूरत नहीं है, <laughs> बहुत ही स्मूथ है ऑलरेडी, बट चलिए सबको छानने तो इसको भी छान लेते हैं। और इसको हमने छान लिया है एक दूसरे मग में और इसको भी हम फिल कर लेंगे हमारी बॉटल में और ढक्कन लगा करके इसको भी हम स्टोर कर देंगे या फ्रिज में रख देंगे एकदम ठंडा हो जाने के लिए। तो अभी फ्रेंड्स हम बना रहे हैं फिफ्थ और फाइनल फ्लेवर amul cool का। इसके लिए मैंने एक कप फाइनल बचा हुआ amul cool का बेस लिया हुआ है, मिल्क बेस। इसमें हम डालेंगे चॉकलेट फ्लेवर देने के लिए या तो चॉकलेट सॉस या फिर कोको पाउडर। तो फ्रेंड्स दोनों में से जो भी आपके पास है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे चॉकलेट सिरप इस्तेमाल कर रही हूँ, वो इसलिए क्योंकि ये बहुत आसानी से किसी भी ग्रॉसरी की शॉप में अवेलेबल होते हैं। आजकल तो गाइस अमूल का, हर्शीज़ का, हर एक के ना दस दस रुपये के पाउचेस भी बड़े आराम से मिल जाते हैं। तो कोको पाउडर तो एक्सपेंसिव पड़ेगा। इस तरह के पाउचेस अगर आप चॉकलेट सिरप के लेंगे ना तो बड़े सस्ते पड़ेंगे। तो तीन बड़ा चम्मच चॉकलेट सिरप भी करीब मैंने इसमें डाल लिया है। और इसको मिक्स करने के बाद ये देखिए हमारा चॉकलेट फ्लेवर का amul cool बन करके तैयार हो चुका है। तो इसको भी फ्रेंड्स हम छन्नी से छान लेंगे और बॉटल में भर करके ढक्कन लगा के स्टोर कर देंगे, चिल करने रख देंगे। And look at this friends, हमारे पांचों फ्लेवर का एकदम मार्केट स्टाइल amul cool बन करके रेडी हो गया है। गाइस दिखने में तो ये मार्केट स्टाइल है ही, टेस्ट में उससे भी कहीं ज़्यादा अच्छा है, कहीं ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ज़्यादा रिफ्रेशिंग है। और गाइस ये amul cool ना आप बना करके फ्रिज में स्टोर करके तीन दिनों तक रख सकते हैं, मैक्स टू मैक्स चार दिनों के लिए। तो गाइस मस्ट ट्राई रेसिपी है समर्स के लिए। तो फ्रेंड्स इन केस आपके यहाँ कोई गेट टुगेदर है या मेहमान वगैरह आ रहे हैं तो आप इस तरीके से amul cool ना पहले से बना करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मेरा तो स्टॉक रेडी हो चुका है समर्स के लिए, आप भी अपना स्टॉक रेडी कर लें amul cool का। शरबत की जगह पे इसको सर्व करें लोगों को, बस तारीफ़ों के पुली बांधेंगे आपके, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अब बात आई बॉटल्स ना होने की, तो इनकेस आपके पास बॉटल नहीं है फ्रेंड्स, तो जिन भी ग्लासेस में आपको सर्व करना है इनको, आप वो ग्लासेस ले लीजिए, उनमें ये amul cool फिल कर लीजिए और फिर ले लीजिए यूनिरैप। तो फ्रेंड्स जो ये यूनिरैप होता है ना, ये बहुत इको फ्रेंडली होता है और साथ ही ग्रीस प्रूफ होता है, नॉन स्टिक होता है। तो आप इनसे जब ग्लासेस को कवर करेंगे ना तो होगा क्या कि जो फ्रेशनेस है आपके amul cool की वो मेंटेन रहेगी, बिल्कुल वैसे ही जैसे ही एयर टाइट कंटेनर में रहती है। और जब भी आपको सर्व करना हो आप सिंपली निकाल करके इनको सर्व करें। Thank you so much for watching. Happy cooking.